मेरा नाम गोपीचंद चौधरी है और मैं मेडिकल में जॉब कर रहा हूँ पिछले तैतीस साल से और पार्ट टाइम खूबसूरत से प्यारे से बिज़नेस को बिल्ड कर रहा हूँ। हम और आप लगभग तीस चालीस मिनट डिस्कस करेंगे और डिस्कशन में सिंपल जो मेरे पास एक्सपीरियंस मैं उनको शेयर करूँगा। किसी तरह का मैं कोई कमिटमेंट नहीं कर सकता आपसे कि बिज़नेस आपके लिए काम करेगा। डिपेंड करेगा, आप अगर अपनी लाइफ में कुछ तलाश कर रहे हैं तो डेफिनेटली एक सॉल्यूशन आज आपको मिलने वाला है। सारे डिसीज़न आपके होंगे। आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ये डिसीज़न आपका होगा। आप अगर मना करते हैं, ये डिसीज़न आपका होगा। आपको केवल ध्यानपूर्वक ये देखना है, अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो क्या गेन कर सकते हैं, क्या आपको लाइफ में एड ऑन कर सकते हैं, और अगर आप मना करते हैं तो ये देखना है क्या आप मिस कर सकते हैं। ठीक, तो इस सबके लिए मैं स्क्रीन शेयर आपके साथ करूँगा कुछ डिस्कशन करने करने के लिए। और इस दौरान आपके दिमाग में यदि कोई सवाल आता है तो आपको अपने अपलाइन साथ बैठ, जिन्होंने आपको आज इनवाइट किया है, उनके साथ बैठकर क्लियरली डिस्कस कर लेना है, ताकि किस तरह का कोई कंफ्यूजन आपके दिमाग में ना रहे। स्क्रीन आ रही है सर? तो आज हम बात करने वाले हैं जिस अपॉर्चुनिटी के बारे में, उस अपॉर्चुनिटी के बारे में थोड़ा सा जानेंगे ब्रीफ में कि अपॉर्चुनिटी है क्या आखिर और कैसे हमारे लिए काम करेगी। सबसे पहले बात करेंगे कि जीवन में हम कुछ भी करना चाहते हैं तो हमें ये देखना है कि हम जो चल रहा है जीवन में वो लाइफ के अंदर क्या हम सही दिशा में जा रहे हैं, हम जो काम कर रहे हैं क्या उससे हम उतना पैसा बना पा रहे हैं जो आज की बढ़ती हुई महँगाई में हम उसको बीट कर सकें। हमें कई बार काम करते हुए जो पैसा कमाते हैं हमें लगता है कि हम सब कुछ अच्छा कर रहे हैं और हम सब कुछ जानते हैं, हमें ये पता भी नहीं होता कि हमें आने वाले टाइम में कितने पैसे की जरूरत होगी। आज से अगर हम कुछ साल पहले देखें तो हमारे कुछ ऐसे खर्चे शामिल ही नहीं थे जिन पर आज पैसा जाता है। आज से 20 साल पहले किसी घर में कोई मोबाइल नहीं था, उसका पैसा नहीं जाता था, बच्चों की पढ़ाई का खर्चा इतना ज्यादा नहीं हुआ करता था। हमें अच्छी तरह याद है जब हम बेसिक स्टडी ले रहे थे तो उस टाइम लगभग छह या सात रुपए सिर्फ फीस हुआ करती थी। आज छह सात रुपए छोड़िए, आज तो छह सात लाख रुपए की बात कीजिए। तो ऐसे कितने समय के बाद कितने पैसे की जरूरत पड़ती है, इसका एक आइडिया हम देखते हैं। हमने देखा कि 1940 में एक इंसान अपनी जिंदगी को नॉर्मल चलाने के लिए उसको सिर्फ दस रुपए की जरूरत थी। और ये बातें मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर पा रहा हूं कि ये सब बातें हम अपने फादर से और फोर फादर से सुनते थे उस टाइम पर। इसके मिडिल में तो हम लोग भी शामिल हो गए थे, तो वो भी हमें पता है कि ये सब डाटा कितने अच्छे से काम कर पा रहे हैं। 1960 में यही राशि बढ़कर सौ रुपए हो गई, यानी कि जो सौ रुपए कमाता था वो परिवार को ठीक से दाल रोटी मैनेज कर सकता था, लग्जरी लाइफ नहीं ले सकता था वो, बट अच्छे से मैनेज कर लेता था, समाज में सम्मानजनक जिंदगी को वो जी पाता था। यही डाटा बढ़कर 1980 में देखा जाए तो दस हजार रुपए, एक हजार रुपए जिसकी इनकम थी वो अपने परिवार को अच्छे से चला पाता था। और ये वो वक्त है जब हम हायर सेकेंडरी कर रहे थे और अच्छी तरह से चीजों को समझ पा रहे थे कि एक हजार रुपए का वैल्यू क्या होता है और एक हजार रुपए का से क्या-क्या चीजें खरीदी जा सकती है।
इसके बाद सन 2000 में जिसकी आमदनी दस हज़ार रुपए थी, वो इंसान अपने परिवार को ठीक ठाक चला सकता था। बहुत अच्छी ज़िंदगी उसकी नहीं होती थी। ये हम इसलिए जानते हैं कि इस टाइम तक हमारी नौकरी को 11 साल हो चुके थे और हमें पता है कि वहाँ पर इस दस हज़ार रुपए का मतलब क्या है। यही वो वक्त था जब हम इस अपॉर्चुनिटी के अंदर शामिल हुए थे और तब हमारी टोटल सैलरी दस हज़ार रुपए नहीं होती थी। तो हमें पता है दस हज़ार रुपए बहुत अच्छी इनकम थी उस टाइम एक सर्वाइव करने के लिए। अगर हम देखें इसको तो 1940 से सन 2000 तक देखें तो ये 40 साल का डाटा हम देख पा रहे हैं। हर 20 साल के बाद 80 साल के डाटे में हर 20 साल के बाद आपकी इनकम में एक ज़ीरो का बढ़ना ज़रूरी है। यदि आप जो ज़िंदगी आज जैसी जी रहे हैं वैसी ज़िंदगी को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इसमें कहीं भी कुछ अलग से बहुत बड़ा लाइफ में चेंजेस नहीं नज़र आएगा। सन 2020 में यही इनकम बढ़कर एक लाख रुपए हो गई, यानी कि जो दस हज़ार रुपए कमाता था अगर वो एक लाख तक पहुँच गया 2020 में, तो वही ज़िंदगी थी उसकी जो वो 2000 में सन दस हज़ार रुपए भी जी पाता था। सन 2000 में मेरी सैलरी बासठ सौ रुपए थी और उस टाइम इस अपॉर्चुनिटी में शामिल जब हुआ था तो मेरी लगभग एक महीने की सैलरी इसके अंदर गई थी। सन 2020 में सैलरी मेरी बढ़कर एक लाख को क्रॉस कर गई थी, लेकिन जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आया। तो हम अच्छे से ये बोल सकते हैं कि ये डाटा वर्क करता है। अभी सन 2020 जो चल रहा है, अगर आज आपकी इनकम एक लाख से कम है तो ऑब्वियसली आप बहुत अच्छी ज़िंदगी को शायद नहीं एंजॉय कर पा रहे होंगे। लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस बात से कि आज आप कहाँ हैं। फ़र्क इस बात से पड़ता है क्या 2040 के लिए आपने तैयारी की हुई है। जैसे ये साल हर 20 साल बाद ये फिगर बढ़ रहा है, ऐसे सन 2040 आना है। बहुत लोगों के जीवन में आएगा और शायद कुछ लोगों के जीवन में ना आ पाए, वो एक अलग बात है जो बहुत 80 और 100 को टच कर रहे हैं, लेकिन आप सबकी ज़िंदगी में आएगा। तो क्या आपके हिसाब से आप कोई ऐसा जो काम कर रहे हैं जिसमें आपकी इनकम मिनिमम 10 लाख रुपए महीने हो, इस बात पर आप विचार ज़रूर कीजिएगा। यदि 10 लाख रुपए इनकम नहीं हुई तो ज़िंदगी के बेसिक रिक्वायरमेंट को हम पूरा नहीं कर पाएँगे। जैसे ही हम ये 10 लाख का डाटा सुनते हैं, फिगर सुनते हैं, तो हम डर जाते हैं और कई बार हमें लगता है कि ये तो बड़ी बड़ी बातें हो रही है, 10 लाख रुपए कहीं ज़िंदगी जीने के लिए। अगर आपको ये असत्य लगता है तो पिछले आप 1940, 60, 80 और 2000, ये 80 साल के डाटा को देखिए, बल्कि मैं तो कहूँगा 100 साल के डाटा को देखिए। जो चीज़ पिछले 100 साल से दुनिया में काम कर रही है, क्या अचानक से वो आने वाले 20 साल बाद काम करना बंद कर देगी? ऑब्वियसली नहीं करेगी। सवाल उठता है हम इस महँगाई के हिसाब से अपनी आमदनी को कैसे बढ़ाएँ। जो आप कर रहे हैं ज़रूरी नहीं वो आपको इस आमदनी के हिसाब से आगे लेके जा रहा हो। अगर लेके जा रहा है तो बहुत अच्छा है, लेकिन अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए आपको एक ज़ीरो एडवांस चलना होगा। मैं आज आपके साथ जो अपॉर्चुनिटी डिस्कस करने वाला हूँ, वो अपॉर्चुनिटी आपको मदद करेगी एक ज़ीरो एड ऑन करने में, यानी कि लग्जरी लाइफ की तरफ़ जाने में। अगर आपको ऐसा लगता है लग्जरी लाइफ की ज़रूरत नहीं है, बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए वही काफ़ी है, तो उसमें आपको सुविधा मिलेगी इस अपॉर्चुनिटी के द्वारा कि आप आसानी से बेसिक लाइफ को एंजॉय कर सकें। ठीक, अब सवाल उठता है ये सब कुछ कैसे आएगा हमारे जीवन में।
हम बात करेंगे क्वालिटी लाइफ के बारे में कि क्वालिटी लाइफ का मतलब क्या है। एक ज़िंदगी सभी जी रहे हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि ज़िंदगी की क्वालिटी लाइफ कहते कैसे हैं। देखिए, सिर्फ़ पैसा ही सब कुछ नहीं होता जीवन में। पैसे तो जैसे देखो वो कमा ही रहा है, चाहे वो किसी तरीके से कमा रहा है, कम कमा रहा है, ज़्यादा कमा रहा है, डजेंट मैटर, पर हर पर हर आदमी सुबह से शाम तक भाग तो पैसे के लिए रहा है। लेकिन अगर वो सिर्फ़ पैसा ही पैसा कमाए, उसके चारों तरफ़ पैसा ही पैसा हो, लेकिन उस पैसे को एंजॉय करने के लिए, परिवार को देने के लिए टाइम ना हो, तो उस पैसे का कोई वैल्यू रह ही नहीं जाता। क्वालिटी लाइफ का मतलब है आपके पास पैसा हो, पैसे को एंजॉय करने के लिए परिवार के साथ, परिवार को देने के लिए आपके पास समय भी हो। तो जिस बिज़नेस की मैं बात कर रहा हूँ वो आपको समय भी देगा, साथ में पैसा है, समय है, लेकिन अच्छी सेहत नहीं है। यानी कि हमारे अंदर बहुत सारी बीमारी, हमने देखा ट्रेडिशनल मार्केट के अंदर लोग सुबह से शाम तक अपने बिज़नेस में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि जैसे जैसे उनका बिज़नेस बढ़ता है, जैसे वो 40 साल और इसके आगे जाने लगते हैं तो उनकी ज़िंदगी में कोई ना कोई बीमारी पैसे के साथ साथ जुड़ती चली जाती है। इधर बैंक में थोड़ा पैसा बढ़ रहा है, उधर शरीर में कुछ बीमारियाँ बढ़ रही हैं। वो डायबिटीज़ का शिकार हो जाता है, वो हाइपरटेंशन का शिकार हो जाता है, वो स्ट्रेस लेवल उसका हाई होने लगता है, उसको कई बार कहते हैं इंसोम्निया, नींद नहीं आती, उसके लिए उसका शिकार हो जाता है कोई। यानी कि हम पैसे कमाने के चक्कर में अपनी सेहत को गंवा बैठते हैं। सच तो ये कि आपने अगर एक बार पैसे कमाने के चक्कर में अपनी सेहत को गंवा दिया तो बाद में चलकर आप अपनी ज़िंदगी भर की कमाई लगाकर उस सेहत को वापस नहीं ले सकते, तो वो भी एक क्वालिटी लाइफ नहीं मानी जाती। तीसरी चीज़ होती है फाइनेंशियल सिक्योरिटी। लोग जीवन में पैसा कमाते हैं, सेहत को भी थोड़ा ध्यान रखते हैं, उनके पास थोड़ा समय भी होता है, लेकिन उनके पास हमेशा एक डर इस बात का सताता रहता है, कल को कुछ हो गया, मैं जो काम कर रहा हूँ वो काम ना रहा या मैं करने की स्थिति में ना रहा, तो क्या मेरे परिवार की रिक्वायरमेंट अचानक से बंद हो जाएँगी? ऐसा कभी नहीं होता। किसी इंसान के साथ किसी तरह की मिस मिस हैपनिंग होने पर उसके परिवार के अंदर पढ़ने वाले सदस्यों की जो बच्चे हैं उनकी फ़ीस माफ नहीं की जाती है, उनके घर में बिजली का बिल माफ नहीं होता है। यानी कि उनकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, जरूरत है, जिन पर रोज़मर्रा का पैसा खर्च होता है, वो कहीं भी उसका उसको ड्रॉप नहीं किया जाता। लेकिन जो अर्निंग पर्सन था वो ही नहीं रहा, तो क्या वो बच्चे, वो परिवार, वो जो पीछे रहने वाले सदस्य हैं, सेम लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं? और ये डर इंसान को ढंग से जीने भी नहीं देता। ठीक, जिस अपॉर्चुनिटी में बात कर रहा हूँ उस अपॉर्चुनिटी में आपको एक तरह से कंप्लीट पैकेज मिलेगा, आप मर्ज़ी का पैसा बना पाएँगे अगर आप कुछ काम करने को तैयार हैं और ओपन माइंडेड है तो।
आपके पास अच्छा टाइम होगा अपने परिवार को देने के लिए, अपने समाज को देने के लिए, अपने आपके खुद के सेहत का ध्यान रखने के लिए। आपके पास एक अच्छी सेहत होगी, उसके रीजन, बहुत सारे रीजन है, हम अगले सेशन में बात करेंगे। आप पैसे वाले के साथ साथ, समय के साथ साथ अच्छी सेहत के मालिक होंगे और इस बात की फिक्र आपको कभी ना होगी कि कल को कुछ हो गया तो क्या होगा, क्या मेरा परिवार ऐसे ही जीता रहेगा, ऐसी ही जिंदगी को एंजॉय करता रहेगा, क्या सब कुछ एज it is बना रहेगा। ये सारी चीजें आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलने वाली हैं। हमने देखा कि पैसे कमाने के लिए लोग ये चार तरीके अपनाते हैं और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये दुनिया के माने हुए फाइनेंस प्लानर है, फाइनेंस एडवाइजर हैं मिस्टर रॉबर्ट टी कियोसाकी, वो बोलते हैं चार तरीके हैं लीगल वे जिनसे लोग पैसा कमाते हैं। और भी होते होंगे बट ये मुख्य चार तरीके हैं। पहला तरीका होता है लोग नौकरी के द्वारा पैसा बनाते हैं, जैसे मैं बनाता हूं। मैं पिछले तैंतीस साल से नौकरी पर जाता हूं, आठ घंटे सरकार को मैं अपने टाइम के देता हूं, बदले में मुझे एक लिमिटेड मनी मिलता है। ठीक। दूसरे होते हैं सेल्फ एम्प्लॉय, वो वो होते हैं जो किसी की नौकरी तो नहीं करते लेकिन खुद को खुद की समय सीमाओं में बांध कर रखते हैं, खुद का समय अपनी शर्तों पर बेचते हैं, अपने समय के बदले में कितना चार्ज करना है ये वो खुद डिसीजन लेते हैं। इनमें लॉयर्स आ जाते हैं, आपके डॉक्टर्स आ जाते हैं, आपके सी आ जाते हैं, लेकिन ये भी समय को बेचकर पैसा बनाते हैं। फर्क इतना है, अपने समय की कीमत ये खुद आंकते हैं। तीसरी कैटेगरी होती है बिजनेसमैन। बिजनेस का मतलब है एक ऐसे लोग जो एक एम्पायर खड़ा करते हैं, कोई एक ऐसा एसेट बनाते हैं जिसकी वजह से वहां उनसे उनका टर्नओवर होता है और टर्नओवर के बदले उनको पैसा मिलता है। यहां पर वो एक पूरा सिस्टम क्रिएट करते हैं, वो खुद फिजिकल इन्वॉल्व नहीं होते। इनिशियल डेज में शायद उनका इन्वॉल्वमेंट जरूरी होता है, लेकिन एक बार सेटअप होने के बाद उनके पूरे सिस्टम को कहीं ना कहीं एम्प्लॉय रन कर रहे होते हैं। वो सीईओ रख लेते हैं, वो मैनेजर रख लेते हैं, वो एमडी रख लेते हैं, वो एम्प्लॉय रख लेते हैं, वो कुछ भी करते हैं, बट वो एक बार फ्री हो सकते हैं उसमें से। और चौथी चीज होती है इन्वेस्टर। इन्वेस्टर उसे कहते हैं जो पैसे से पैसा बनाने की कला जानते हैं। उन्होंने बहुत बड़ी रेंटल प्रॉपर्टी खरीद ली है, एक अरबों रुपए लगा देते हैं, लाखों रुपए से आता रहता है। इस तरह की इनकम या बैंक में बड़ी एफडी डाल दी उन्होंने। देखा यह गया है कि आपके ये मेरे अगर साइड में देखो तो लेफ्ट साइड यानी कि एम्प्लॉय और सेल्फ एम्प्लॉय, ये दोनों सबसे ज्यादा टैलेंटेड होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, कभी अनपढ़ नौकरी वाला नहीं होता और अनपढ़ सीए नहीं होता। सबसे ज्यादा हाईली क्वालिफाइड होते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन ये एक ऐसी इनकम बनाते हैं जो इनके एक्टिव रहने पर ही घर में आती है, परिवार में आती है, इसलिए इस इनकम को एक्टिव इनकम कहा गया है। इनका इन्वॉल्वमेंट अगर हट जाए तो इनकी इनकम एक साथ जीरो हो जाती है। दुनिया में अट्ठानवे प्रतिशत लोग जो कि क्वालिफाइड है वो इस तरह की इनकम को जनरेट करते हैं। दूसरी साइड में जो बिजनेसमैन होते हैं और इन्वेस्टर होते हैं, इनके लिए किसी क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं होती। कभी आपने नहीं सुना होगा कि आपको अगर आपके नगर सेठ बनना है, शहर का सबसे अमीर आदमी बनना है, तो you should be PhD holder, ऐसा कभी नहीं सुना होगा। कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी योग्यता क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी जाति क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी उम्र क्या है, बस आपके पास एक कॉमन सेंस होना चाहिए और एक बड़ा सेटअप तैयार करने के लिए, एम्पायर तैयार करने के लिए एक जज्बा होना चाहिए। ये जो बिजनेसमैन इन्वेस्टर हैं, ये नौकरी किसी की नहीं करती, लोगों को नौकरी देते हैं, उल्टा लोगों को रोजगार देते हैं। और इस तरह की इनकम जहां आपके इन्वॉल्वमेंट के बाद भी इनकम आती हो, उस तरह की इनकम को पैसिव इनकम कहते हैं। दुनिया में सिर्फ दो प्रतिशत लोग, चाहे उनकी क्वालिफिकेशन बड़ी ना हो, लेकिन वो पैसिव इनकम को जनरेट करते हैं। आपसे अगर मैं सिंपल सा एक सवाल करूं, मैं कोई लेसन नहीं दे रहा हूं आपको, मैं कोई टीचर नहीं हूं, मैं कोई प्रोफेसर नहीं हूं, मैं सिर्फ आपका एक दोस्त हूं, आपका बड़ा भाई और छोटा भाई हूं। उस हैसियत से मैं आपसे सिंपल सवाल कर रहा हूं जो अपने आप से आपको करने की जरूरत है। किसी भी समझदार व्यक्ति को अगर ये रख दिया जाए कि आपके जीवन में दो मौके हैं, एक मौका है एक्टिव इनकम जनरेट करने का, जहां आपको दस घंटे बारह घंटे रोज डालने होंगे, जहां रिस्क होगा जिस दिन समय नहीं डालोगे आपकी परिवार की इनकम जीरो हो जाएगी। दूसरी तरफ हम आपको मौका देते हैं एक ऐसी इनकम जनरेट करने का जो पैसिव कैटेगरी में मानी जाती है। एक स्थिति के बाद आप एफर्ट ना डालें तो भी आमदनी बंद नहीं होगी आपकी। तो एक समझदार व्यक्ति किस तरह की इनकम को चूज करना चाहेगा? ऑब्वियसली वो पैसिव इनकम को चूज करना चाहेगा। अच्छी बात क्या है कि मैं आज आपको एक ऐसा ऑप्शन देने वाला हूं जहां आप एक्टिव इनकम लेते हुए बिना उसको छोड़े हुए पैसिव इनकम में अपने आप को ट्रांसफर कर सकते हो, अपने आप को मूव करा सकते हो। साथ में आपको दस घंटे बारह घंटे बड़ी पूंजी इस तरह की कोई भी चीज नहीं डालनी, सिर्फ एक आपके अंदर एक जज्बा होना चाहिए कि मैं भी पैसिव इनकम का पार्ट बनना चाहता हूं। अगर आप पैसिव इनकम की इंपॉर्टेंस को जानते हैं तो यह सब कैसे संभव होगा? हमने देखा है कि दुनिया में जितने भी अमीर लोग हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियों की बात आती है तो वो नौकरी वाले नहीं चलाते, चाहे उसकी नौकरी का कैरियर तीस साल का हो गया हो या पैंतीस साल का हो गया हो। मैंने नहीं देखा अपने जीवन में कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय, स्टेट गवर्नमेंट में हूं मैं, बट सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करूं कि वो अपने जीवन में मर्सिडीज चलाता हो या मर्सिडीज को बहुत तेजी से चेंज कर लेता हो। इवन ऑडी मर्सिडीज है उनके लिए बड़े नाम होते हैं, वो बस सिंपल सी जो गाड़ियां होती है उनको ही चला पाता है। ठीक, बड़ी गाड़ी, बड़े बंगले, बड़े फार्म हाउसेज, ये देखे हमने बिजनेसमैन के। जब बड़ी जिंदगी, बड़े पैसे, बड़ा रुतबा, किसी को चंदा देने की हैसियत एम्प्लॉय की नहीं देखी, वो भी बिजनेसमैन की देखी। जब सब कुछ बड़ा बिजनेसमैन के पास है तो फिर समझदार होने के बावजूद, पढ़े लिखे होने के बावजूद हम बिजनेस करते क्यों नहीं है? उसका सिंपल रीजन ये देखा है, बिजनेस के अपने कुछ बैरियर्स होते हैं। देख लेते हैं वो क्या बैरियर्स हैं, क्या उनका कोई सॉल्यूशन है हमारे पास। यदि उनका सॉल्यूशन मिलता है तो उन सॉल्यूशंस पर हम विचार कर सकते हैं। बिजनेस करने के जो बैरियर है उनमें पहला बैरियर है पैसा चाहिए। देखिए बिजनेस बातों से नहीं होते, मैं बोल रहा हूं और आप शुरू कर दें ऐसा नहीं होता है ना। जो बिजनेस में बात कर रहा हूं मैं इसकी बात नहीं कर रहा, बात ट्रेडिशनल मार्केट के अंदर ऐसा नहीं होता है। किसी ने किसी को बैठे बैठे सलाह दी और दूसरे ने निर्णय लिया जी चलो बिजनेस शुरू हो गया। बहुत बड़ा पैसा चाहिए। इवन ये देखा गया है एक बड़े बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए लोग बैंक से लोन लेते हैं और बिजनेस को फिर बिजनेस चले ना चले बैंक के लोन को चुकाए, चुकाने के लिए वो बिजनेस में लगे रहते हैं।
तो बड़े पैसे की बात है। और चूँकि जहाँ पैसा इन्वॉल्व हो गया, वो रिस्क इन्वॉल्व हो गया। क्योंकि पैसा अगर कहीं से मैनेज कर भी लिया जाए, कुछ पेरेंटल छोड़ा हुआ उसको सेल कर दिया जाए, बैंक से लोन ले लिया जाए, किसी यार दोस्त से उधार ले लिया जाए, तो खतरा इस बात का अगर बिज़नेस नहीं चला तो क्या होगा? और ये डर हमें बिजनेसमैन बनने से रोक देता है। तीसरी बात, कोई भी बिज़नेस एक दो घंटे में नहीं चला करते। कहा जाता है नौकरी का तो अपना एक टाइम है। अगर आप सरकारी नौकरी में तो आठ से दस घंटे हैं आपके, प्राइवेट सेक्टर में तो बारह से चौदह और पंद्रह घंटे हैं। अल्टीमेट कहीं तो आपको ये मिलेगा ना कि इतने घंटे के बाद आप फ्री हैं। बट बिजनेसमैन तो चौबीस घंटे इन्वॉल्व होता है उसके अंदर कि उसकी पूंजी फंसी हुई है, पूंजी लगी हुई है, इसलिए वहाँ पर उसके पास टाइम नहीं होता। और ये सब मैनेज करे आदमी, टाइम भी मैनेज करे, रिस्क भी लेने को तैयार हो, तो सवाल उठता है कि बिज़नेस के लिए हमें अनुभव कौन देगा? देखिए, बिज़नेस भी तेज़ी से बदल रहे हैं। जो पहले किराने की दुकान चलाता था, आज वही उसका बेटा उसी किराने की दुकान पर फ्लॉप हो जाएगा। उसके बहुत सारे रीजन है। मैं ये नहीं करा कि उसने सीखा नहीं है काम, क्योंकि काम के तरीके बदल रहे हैं तेज़ी से। तो बिज़नेस की नॉलेज ट्रांसफ़र नहीं होती, इजीली नॉलेज नहीं मिलती हमें। हम ये सोचकर भी डर जाते हैं, जी हम करना तो चाहते हैं पर हमें सिखाएगा कौन, हम जानते ही क्या है। और कई बार हमारे मिलने जुलने वाले दोस्त, यार दोस्त, रिलेटिव बोल देते हैं, अरे डोबा मत बैठी हो भाई, तू तू जानता ही क्या है धंधे के बारे में। तो ये भी एक कारण है। और लास्ट और इंपॉर्टेंट चीज है एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस के बारे में कहा जाता है बहुत कुछ खोने के बाद ये मिलता है। ये पैसे से नहीं मिलता, ये किताबों में नहीं मिलता, ये यूँ ही नहीं मिल जाता। एक्सपीरियंस के लिए बहुत कुछ इंसान को थपेड़े खाने होते हैं तब जाके कहीं मिलता है। ये रीजन है जो इंसान को बिजनेसमैन बनने से रोकते हैं, या ये कहिए एक सफल इंसान बनने से रोकते हैं, या ये कहिए कि बड़े बंगले, बड़ी गाड़ियाँ, एक अच्छी ज़िंदगी, समाज के अंदर एक रुतबा, किसी को चैरिटी देने की हिम्मत, हौसला, ये सब चीजें रोक देते हैं उसको, क्योंकि वो बिजनेसमैन नहीं बनना चाहता। बिजनेसमैन बनने के उसके बैरियर्स सामने आ जाते हैं। इनका सॉल्यूशन क्या है, थोड़ा सॉल्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, जिस अपॉर्चुनिटी में बात कर रहा हूँ उस अपॉर्चुनिटी की खासियत यह है कि यहाँ पर आपको बड़ी पूंजी नहीं लगानी, किसी बैंक से फाइनेंस नहीं लेना है, किसी दोस्त से उधार नहीं लेना है। आपके घर के जो आज काम चल रहे हैं, जिनसे आपका परिवार चल रहा है, घर की रोजमर्रा की जरूरत की चीजें आप जो ले रहे हैं काम में, वही चीजें उसी खर्चे से आप बिजनेसमैन बन सकते हैं। चूँकि जब पैसे का इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो रिस्क किस बात का है, रिस्क हो ही नहीं सकता इसके अंदर। और तीसरी बात है कि आप जो कुछ कर रहे हैं उसको डिस्टर्ब नहीं करना है, टाइम की चिंता नहीं है आपको। आपको इसमें दो से तीन घंटे मैनेज करने की जरूरत है, वो भी पार्ट टाइम। पार्ट टाइम का मतलब वह समय जो आप उचित समझते हैं, मैं इस समय को स्पेयर टाइम को पैसे में कन्वर्ट करने के लिए काम में ले सकता हूँ। ठीक, यहाँ पर आपको नॉलेज ट्रांसफरेबल है, free of cost, without any charges. ठीक, और एक्सपीरियंस आपको मिलता है उन लोगों से जो कामयाब हुए हैं इस अपॉर्चुनिटी में, वो अपना एक्सपीरियंस आपको दे, देने को तैयार हैं। बस कुछ टर्म्स कंडीशन होती हैं, आपका कमिटमेंट लेवल आपको शो करना होता है। अगर आप कमिटेड हैं तो एक्सपीरियंस आपको मिलने लग जाता है।
बिज़नेस मॉडल क्या है? जिस बिज़नेस की मैं बात कर रहा हूँ बिज़नेस मॉडल क्या है? आइए उससे पहले जान लेते हैं मार्केट के अंदर किस तरह से बिज़नेस रन करते हैं। मार्केट का जो बिज़नेस मॉडल है, वहाँ पर एक मैन्युफैक्चरर होता है और एक कस्टमर होता है। कस्टमर का मतलब है जो प्रोडक्ट को कंज्यूम करता है, ठीक। इन दोनों के बीच में मैन्युफैक्चर के सामान को कंज्यूमर तक पहुँचाने के लिए मार्केट का एक चैनल बना होता है, जिसे हम लोग ट्रेडिशनल मार्केट कहते हैं। इसने समय समय पर अपने तरीके बदले हैं, रूप बदले हैं, ताकि कस्टमर को बेहतर सर्विस दी जा सके। हर किसी ने कस्टमर को आसानी से सामान पहुँचाने के बारे में तो विचार किया, लेकिन किसी ने यह विचार कभी नहीं किया कि कस्टमर के घर में भी ये हमारी इंडस्ट्री का पार्ट बन के दो पैसे आ जाए। ठीक, तो ये ट्रेडिशनल मार्केट की कहानी है। हमारा बिज़नेस मॉडल क्या है? हमारा बिज़नेस मॉडल बोलता है अभी भी मैन्युफैक्चर होगा, अभी भी कस्टमर होगा, कस्टमर अभी भी अपनी जरूरत का सामान लेगा, मैन्युफैक्चरर उसकी जरूरत के हिसाब से सामान बनाएगा, लेकिन अगर वो दोनों आपस में हाथ मिला ले तो जो ट्रेडिशनल मार्केट में बीच में पैसा फ्लो करता था 50-60 परसेंट, उस पैसे को ये कस्टमर अपनी तरफ़ मोड़ सकता है। इस पैसे का वो हिस्सा बन सकता है, वो पैसा ले सकता है बिना शोरूम खोले हुए, बिना गोदाम खोले हुए, बिना बड़ी बड़ी पूंजी का इन्वेस्ट किए हुए, बिना किसी और जो लीगल फॉर्मेलिटी उनके झंझट को पाले हुए। इस पैसे को लेने के लिए जो तरीका अपनाया जाता है that is direct selling. फ़र्क इतना है कि वहाँ भी प्रोडक्ट था, यहाँ भी प्रोडक्ट है, वहाँ भी एक सिस्टम था जो कस्टमर को तक पहुंचाता था, यहाँ भी एक सिस्टम है। वहाँ कस्टमर के बारे में विचार नहीं किया गया, यहाँ कस्टमर के बारे में पहली बार विचार किया गया कि अगर इंपॉर्टेंट मार्केट का सिस्टम ये कहता है कि सबसे इंपॉर्टेंट दूरी जिस पर पूरा बाज़ार टिका हुआ कस्टमर है, अगर इस कस्टमर के बारे में कुछ सोच लिया जाए और इसको कुछ पैसे कमाने का अवसर दे दिया जाए तो इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता। और इसी मार्केट के जो मॉडल है इसको कहते हैं डायरेक्ट सेलिंग। आप इसे कुछ भी अलग अलग नाम से सुना होगा आपने। और इस डायरेक्ट सेलिंग में जो पायनियर है, जिसके दिमाग में पहली बार विचार आया था, या ये कहिए दुनिया में डायरेक्ट सेलिंग के नाम जब जुड़ता है, आता है, तो बड़े सम्मान से लिए जाने वाला नाम है, that is Amway corporation. ऐसा हो नहीं सकता कि आप में से आज तक किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी तरीके से, गलत या सही तरीके से आप तक ये महत्वपूर्ण नाम ना पहुँचा हो। अवश्य पहुँचा होगा। वो अलग बात है कि चाहे वो गलत आदमी के द्वारा पहुँचा, गलत तरीके से पहुँचा, या सही आदमी के द्वारा सही तरीके से पहुँचा। अगर ये सही आदमी के द्वारा सही तरीके से पहुँचा है तो ऑब्वियसली आप इस बिज़नेस अपॉर्चुनिटी का एक पार्ट होंगे आज। लेकिन अगर आपके पास ये गलत आदमी के द्वारा या गलत तरीके से आप तक पहुँचा है तो आप पार्ट नहीं होंगे। आपके जीवन में कई बार ये नाम आया होगा, आपके दिमाग में कई बार इस इंडस्ट्री का पार्ट बनने का ख्याल आया होगा, बट आप नहीं बन पाएँगे। अभी अगले पंद्रह मिनट की जानकारी आपकी आज तक की गलतफहमी को दूर करने के लिए मैं समझता हूँ मोर देन एनफ होगी। ओपन माइंड से सुनना है। आज भी आप आज़ाद हैं, इससे पहले अगर आपने मना किया है तो आप आज भी मना कर सकते हैं, आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, बट कम से कम जीवन में एक बार खुले दिल और दिमाग से आपको जानने की ज़रूरत है। एमवे कॉर्पोरेशन है क्या?
ये एमवे कॉर्पोरेशन 1959 से दुनिया में काम कर रहा है, लगभग 60 साल से ज्यादा का समय इसको हो चुका है। ये ग्लोबल वर्क करता है, यानी कि 110 देशों में हमारा बिजनेस फैला हुआ है। 450 हमारे पास प्रोडक्ट हैं और एक प्रोडक्ट पर एक से एक ज्यादा पेटेंट्स है हमारे पास, यानी कि 1100 पेटेंट्स है हमारे पास, 650 से ज्यादा साइंटिस्ट की टीम है हमारे पास, नियर अबाउट 75 R&D centres हैं आज की तारीख में। साढ़े छह हजार एकड़ से ज्यादा हमारे अपने खुद के एग्रीकल्चर है जिसमें हम फार्मिंग करते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, और सत्तर हजार करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर, यानी कि हम लोग दो सौ करोड़ रुपए का एक दिन में टर्नओवर कर जाते हैं। वह इंसान जिसको दो सौ करोड़ का अर्थ नहीं पता या दो सौ करोड़ लिख नहीं सकता, वो हमारे ऊपर कमेंट कर जाता है। और मजबूरी देखिए कि हमारी, हम उससे कुछ कह नहीं पाते हैं कि उसे वो नादान है, क्या कहें उससे। उसने केवल एक नाम सुना होता है, गलती उसकी नहीं है, उसको नाम किसने किस रूप में बताया इस आधार पर वो अपना स्टेटमेंट दे रहा होता है। भारत के अंदर हमारा बिजनेस पांच मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को आया था, हम लगभग पच्चीसवीं एनिवर्सरी मनाने वाले हैं अभी। एक सौ पचास से ज्यादा हमारे पास ऑफिस हैं, स्टोर्स हैं, एक सौ साठ से ज्यादा प्रोडक्ट्स हम आपको प्रोवाइड कराते हैं आपके बिजनेस को स्मूथली रन कराने के लिए। दो हजार से करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर हम भारत में कर रहे हैं पिछले कई वर्षों से, और हमारे पास लगभग हम देखा जाए तो एक हजार करोड़ से ज्यादा का हमने इन्वेस्टमेंट किया है। हम अपने प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग भारत में ही करते हैं, तमिलनाडु में हमारा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, खुद की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। हमारे प्रोडक्ट भारत में बनते हैं, भारतीयों के लिए बनते हैं, मेक इन इंडिया और मे, मेक फॉर इंडिया के हम पार्ट हैं। ये थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने आपको दिया था एमवे कॉर्पोरेशन का। हमारे जो प्रोडक्ट बनते हैं, हम जो प्रोडक्ट अवेलेबल कराते हैं, हम का मतलब I am also part of Amway corporation, इसलिए मैं हम का इस्तेमाल कर रहा हूं। हम सौ परसेंट मनी बैक गारंटी के साथ ये प्रोडक्ट प्रोवाइड कराते हैं। आप जो भी प्रोडक्ट इस कॉर्पोरेशन लेते हैं वो इस बात की गारंटी के साथ मिलता है कि प्रोडक्ट को यूज कीजिए, आप कीजिए, अपने मिलने जुलने वालों को कराइए, अपने परिवार को आप इस्तेमाल कराइए। यदि आप और आपके परिवार वाले सभी संतुष्ट हैं तो प्रोडक्ट आपका है। यदि कोई भी असंतुष्ट है हमारे प्रोडक्ट से तो खुला हुआ प्रोडक्ट वापस हमारा है। इस बात के लिए हम आपको तीस दिन की समय सीमा देते हैं। तीस दिन के अंदर आप प्रोडक्ट का तीस परसेंट पार्ट तक अगर इस्तेमाल करते हैं तो हम वापसी पर उस तीस परसेंट का एक रुपया भी आपसे नहीं काटते हैं। और मैं समझता हूं ये एक बहुत बड़ी सुविधा और बहुत बड़ी गारंटी है। और फिर भी किसी को डर लगता है तो मुझे लगता है वो इंसान जीवन में कभी आगे बढ़ ही नहीं सकता, क्योंकि इतनी सुविधाओं के साथ भी अगर कोई डरपोक है ना तो उसके लिए क्या एमवे और क्या एमवे का जैसा कोई बिजनेस, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम किन किन कैटेगरी में प्रोडक्ट बनाते हैं? सबसे बड़ी जो हमारी कैटेगरी है that is Nutrilite corporation, ये हमारा एमवे का एक पार्ट है। यहां पर हम देते हैं आपको आपकी जीवन में बिना दवाओं का इस्तेमाल किए हुए हेल्दी एजिंग करने का ऑप्शन देते हैं। आप रोजमर्रा की जिंदगी में बीमार ना पड़े, हम उसका ऑप्शन आपको देते हैं। तो ये जो आप खा रहे हैं और जो खाना चाहिए उसमें जो गैप बन गया है उसको भरने के लिए हम आपको सप्लीमेंट देते हैं। तो एक इसके ऊपर बहुत बड़ी बातें की जा सकती हैं, कई घंटों बातें की जा सकती हैं। इसको कहते हैं हम डाइटरी सप्लीमेंट हम प्रोवाइड कराते हैं।
हम आपको देते हैं सुबह से शाम तक आपके घर में इस्तेमाल होने वाला हर प्रोडक्ट, चाहे वो कपड़ा धोने का हो, चाहे वो बर्तन साफ करने का हो, चाहे आपका पोछा लगाने का हो, कोई भी प्रोडक्ट जो घर में इस्तेमाल करते हैं, जमीन से लेकर आपके छत तक, सीलिंग तक, जो भी काम में आता है, हर तरह का लगभग हम प्रोडक्ट प्रोडक्ट आपको प्रोवाइड कराते हैं। आपकी ग्रूमिंग के लिए सुबह से शाम तक आपकी पर्सनल बॉडी के ऊपर कंज्यूम होने वाले हर तरह का प्रोडक्ट लगभग हम आपको देते हैं, तभी जाके हमारे एक साठ प्रोडक्ट बनते हैं। हम आपको देते हैं एक ऐसी हर्बल कैटेगरी जो जिसे आप आयुर्वेदिक का पार्ट मान सकते हैं, जो कि भारत में हमारे जैसा अभी तक कोई नहीं प्रोवाइड करा पाया है, चाहे बड़े-बड़े ब्रांड और बड़े-बड़े नाम आप मार्केट में क्यों ना सुनते हो। हमारे आयुर्वेदिक या हर्बल प्रोडक्ट की खासियत यह कि हम जो हर्ब काम में लेते हैं उनमें किसी तरह का पेस्टिसाइड इस्तेमाल नहीं करते, किसी तरह का हम कोई हार्मफुल केमिकल इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम जो प्रोडक्ट देते हैं आपको प्योर देते हैं, पोटेंसी के साथ देते हैं, और पहली बार हम आपको डीएनए फिंगरप्रिंट के तहत ये प्रोडक्ट प्रोवाइड कराते हैं। डीएनए फिंगरप्रिंट क्या है? You should be Google, आपको गूगल करना चाहिए, जिसने बुलाया उसके साथ बैठना चाहिए। ये एक बड़ी तकनीकी है जो भारत में हम आपको प्रोवाइड करा पाते हैं। पहली बार हम आपको प्रोडक्ट देते हैं इसके साथ कि आपके दैनिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से हर्ब के अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट क्या है और वो कितनी मात्रा में आपके अंदर जाना चाहिए। हम जो हर्ब जितनी भी मार्केट के अंदर मिलती है वो ग्राम के हिसाब से मिलती है, हम आपको ग्राम के हिसाब से नहीं, हम आपको एमजी के हिसाब से एक्टिव इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी के साथ प्रोवाइड कराते हैं। याद रखिए, हर प्रोडक्ट हमारा 30 दिन की रिफंड पॉलिसी के तहत मिलता है, 100% गारंटी के साथ मिलता है। हम आपको देते हैं ऐसा प्रोडक्ट जो आपके स्किन के ऊपर आप कंज्यूम कर सकते हैं, कॉस कलर कॉस्मेटिक हम आपको देते हैं, हम आपको इंटरनेशनल ब्रांड देते हैं, हम आपको नेशनल ब्रांड देते हैं। हम ऐसे प्रोडक्ट आपको प्रोवाइड कराते हैं जो आपको पॉल्यूशन से बचाए रखते हैं। अभी कुछ समय पहले एक हमारे लीडर एक सेशन ले रहे थे, उन्होंने बताया आज की तारीख में मृत्यु दर का जो सेकंड नंबर पर डाटा आता है that is pollution की वजह से, है ना। पॉल्यूशन जो बढ़ रहा है उसकी वजह से आता है। हम आपको सॉल्यूशन देते हैं इस पॉल्यूशन का कि आप अपने घर के अंदर शुद्ध ऑक्सीजन को इनहेल कर सकते हैं, पॉल्यूशन मुक्त वातावरण में रह सकते हैं। अगर आप ट्रेवल करते हैं तो अपनी गाड़ी में आप पॉल्यूशन मुक्त वातावरण क्रिएट कर सकते हैं। आप अपने घर के अंदर जो रोजमर्रा का खाना पकाते हैं उसके लिए हम आपको एक ऐसी कैटेगरी प्रोवाइड कराते हैं, एक ऐसा प्रोडक्ट प्रोवाइड कराते हैं जिसमें आप विदाउट ऑयल कुकिंग कर सकते हैं, लो प्रेशर कुकिंग कर सकते हैं, लो हीट कुकिंग कर सकते हैं, ऑयल फ्री आप कुकिंग कर सकते हैं। और ये सारे के सारे प्रोडक्ट हमारे पेटेंटेड हैं। ये सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं अपना टर्नओवर बढ़ाने के लिए। अलग-अलग कैटेगरी के बारे में जो बात करें हम आपसे, हम आपको देते हैं एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपके एग्रीकल्चर के अंदर आपकी पैदावार को 18% से ज्यादा बढ़ाने में मदद करता है, आपकी लागत को बढ़ाए बिना। ठीक, आपकी जमीन को समय से पहले जो जमीन हमारी ऊसर बन रही है, यानी कि उसकी उपजाऊता खत्म होती जा रही है, उससे आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये सारे जो कैटेगरी है आपको ये मिलती है आपका टर्नओवर बनाने में मदद करने के लिए। देखिए, कोई बिजनेस है, टर्नओवर है तो पैसा है। अब टर्नओवर के लिए कुछ तो चाहिए। हम पैंट शर्ट नहीं बेचते हैं टर्नओवर करने के लिए, हम आपको प्रोडक्ट देते हैं और वही प्रोडक्ट सुबह से शाम तक आप लेते हैं। आप इसे करते हैं तो भी आप लेंगे, नहीं करते तो भी आप लेते हैं। फर्क इतना है कि आप किस क्वालिटी का लेते हैं, विदाउट एनी रिफंड पॉलिसी लेते हैं, this is your choice. कोई भी ब्रांड और कोई भी कैटेगरी आप एमवे के अलावा बाजार से काम में ले रहे हैं तो मुझे लगता कि वहाँ से कभी आपको पैसे कमाने का मौका मिला होगा, बट हम यहाँ पर आपको पैसे कमाने का अवसर भी दे रहे हैं। अब सवाल उठता है बिजनेस अपॉर्चुनिटी कहाँ है? ये तो प्रोडक्ट है, ये तो लेते ही है, जरूरत का सामान है, इसमें पैसा कहाँ से आएगा? और ये पैसा आपको समझने की जरूरत है और इस पैसे के लिए ही मैं आपसे बात करने वाला हूँ। प्रोडक्ट तो मुझे पता है, आप यहाँ से नहीं ले तो कहीं, मैं भी एमवे से पहले किसी ना किसी ब्रांड के लेता था। मेरी फैक्ट्री नहीं थी, मेरी फादर की कोई फैक्ट्री नहीं थी, फोर फादर की कोई फैक्ट्री नहीं थी, बट जरूरत के लिए प्रोडक्ट तो ले ही था, लेता ही था ना। तो अभी आप प्रोडक्ट के साथ साथ पैसा कहाँ से मिलेगा? देखिए, अगर आप एमवे कॉर्पोरेशन का पार्ट बनते हैं तो यहाँ पर होगा क्या, जिसने आपको अपॉर्चुनिटी के बारे में बताया है या जिसने आज आपको लिंक भेजा है या जो आपके टच में है, वह कहलाएगा आपका स्पॉन्सर। वो एक टीम से कनेक्टेड है। उसके साथ जैसे ही आप कहते हैं जी मुझे भी पैसा बनाना है, आपको सिर्फ एक स्टेटमेंट देना है, मैं भी इंटरेस्टेड हूं पैसा बनाने में। और चूंकि आपने अभी देखा पैसा बनाने का मतलब है कोई एक दो घंटे आपको मैनेज करने होंगे, तो आपको क्या मिलेगा, एमवे कॉर्पोरेशन देगा आपको क्वालिटी के प्रोडक्ट, मनी बैक गारंटी के साथ बिजनेस करने का मौका, और वो भी डिजिटली आप पूरा बिजनेस कर सकते हैं। एमवे का अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, अपनी लीगल टीम आपको सपोर्ट करेगी बिजनेस बिल्ड करने में। तो बिजनेस ट्रेडिशनल बिजनेस के जो जितने भी हेडेक्स थे, जितने भी चैलेंज थे, वो सारे चैलेंज आपसे रिमूव कर दिए, आपसे दूर कर दिए गए। आपका काम सिर्फ पैसे बनाने के लिए छोड़ दिया गया है। तीसरी तरफ आता है एक एजुकेशन सिस्टम, एक ऐसा बनाया हुआ सिस्टम जो ये तरीका सिखाता है कि आप कम समय में ज्यादा तेजी से ज्यादा आगे तक कैसे बढ़ सकते हैं। यानी कि जो पैसा आप अपने ट्रेडिशनल टाइम में या ये कहिए नौकरी में दस साल में कमाते हैं, उस इनकम पर आप एक साल में कैसे पहुंच सकते हैं। मैं जब बिजनेस में आया था तो मैं तेरह साल की नौकरी कर चुका था। उस तेरह साल की इनकम में की नौकरी के बाद, सोलह साल की पढ़ाई के बाद, जो इनकम मैं अट्ठाईस साल के करियर के बाद ले रहा था, उस इनकम को इस बिजनेस ने एक साल में रिप्लेस कर दिया। तो ये ऐसा संभव हो पाया इस सिस्टम की पावर को समझने की वजह से। तो यहां पर एक गुरुकुल नाम से आपको एजुकेशन सिस्टम मिलता है, या ये मानिए कि जिसने आपको बुलाया वो वो ऑलरेडी एक सिस्टम का पार्ट है, वो आपको बताएगा कि कैसे इसकी हेल्प ली जाती है। यहां से आपको जो बेनिफिट मिलेगा प्रोडक्ट लेने का, वो पंद्रह से बीस परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेंगे। आप घर की जरूरत के लिए सामान लेते हैं, फर्स्ट बेनिफिट मिलेगा आपको पंद्रह से बीस परसेंट की छूट मिलेगी। दूसरा, अगर आप ऐसे लोगों को, सेम माइंडसेट के लोगों को सर्च कर पाते हैं समाज के अंदर फैले पड़े हैं, जिसे देखो वही सुबह शाम तक रास्ता ढूंढ रहा है, सही नहीं मिल रहा तो बेचारा गलत ढूंढ रहा है। यहाँ पर आपको ऐसे लोग तलाशने हैं जो अच्छे रास्ते पर चलकर एक दो घंटे मैनेज करके आपकी ही तरह या आपसे ज़्यादा पैसे वाला बनना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं। उनको ढूँढने से जो आपकी टीम बनेगी, एक एसोसिएशन आपका बनेगा, उसमें जो टर्नओवर होंगे आपकी तरह ही वो भी अपने जरूरत का सामान लेंगे और जरूरतमंद को वो सामान उपलब्ध करा पाएँगे, तो उस टोटल टर्नओवर में से आपको तीन से इक्कीस परसेंट एडिशनल पैसा मिलेगा। अगर आप किसी को एक सफल व्यवसायी बनने में मदद कर पाते हैं, सफल का मतलब है एक निश्चित टर्नओवर क्रिएट करने के लिए जितने नंबर्स ऑफ़ पीपल की ज़रूरत है उनको डील करना और उन सभी को प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन देना और उनके द्वारा अपने कस्टमर को सर्विस दे पाना, ये तीन काम उनको सिखा पाते हैं तो आपको उनके टोटल टर्नओवर का छह प्रतिशत लीडरशिप कमीशन के रूप में मिलेगा। और यही वो पैसा है जो आपके और हमारे काम ना करने के बाद, हमारे और आपके ना रहने के बाद हमारी और आपकी अगली पीढ़ी को ट्रांसफरेबल है। यही कारण है कि बड़े बड़े साइंटिस्ट, बड़े बड़े qualified person, well settled market के अंदर ऑलरेडी, लेकिन एक फियर उनके अंदर कि कल को कुछ बात हो जाए, क्योंकि कल पर किसी का वश नहीं चलता, तो ऐसा क्या करें कि हम अपने परिवार के लिए एक सिक्योर इनकम छोड़ सकें। वो सिक्योर इनकम आपको यहाँ पर जाकर मिलने लगती है। किस तरह से मिलेगा? लगभग लगभग एक आइडिया दे रहा हूँ मैं आपको, जस्ट एक आइडिया है, आपको फिगर में नहीं अटकना है। यदि आप अपनी जरूरत का सामान लेते हैं एमवे कॉर्पोरेशन से, रिफंड पॉलिसी की गारंटी के तहत कोई भी प्रोडक्ट आप चुन सकते हैं, 160 और इससे ज्यादा प्रोडक्ट सब पर आपका राइट होगा डे वन से। आप चुने 10 चुने या पूरे 160 चुने, this is your choice. मान लेते हैं आपने सिर्फ दस हजार का प्रोडक्ट चूज किया, तो ट्रेड डिस्काउंट के हिसाब से आपको लगभग दो हजार रुपए का एक फायदा मिला आपको, एक जो मैंने बताया बेसिक आपको छूट मिलेगी। और यहाँ पर जैसे ही आपने लिया, इस छूट को एंजॉय कीजिए, प्रोडक्ट को समझिए, पसंद आए तो कंटिन्यू कीजिए, पसंद नहीं आए तो वापस कर दीजिए। कहीं कोई रिस्क नहीं है, कहीं कोई खतरा नहीं है, कहीं कोई डर नहीं है। और फिर भी डरते हो तो फिर भाई आपका, मेरे पास तो कोई इंतजाम नहीं है, किसी के पास भी नहीं है, ठीक। आप अकेले हैं, अब आप संतुष्ट हैं, आपने प्रोडक्ट लिया है, यूज करके देखा है, आपका भरोसा है, जो बोला गया था वो और उससे ज्यादा आपने पाया है, मैंने जितना बोला उससे ज्यादा आपको मिला। अब आप दिल खोलकर बेधड़क होकर अपने लोगों को बताइए, दो ही बात बतानी है, तीसरे की जरूरत नहीं है। सामान लेते हो, अच्छी दुकान बताता हूँ, घर बैठे आएगा, गारंटी के तहत आएगा, पसंद नहीं आने पर वापसी हो जाएगा, खुला वापस होगा, एक महीने में जो यूज कर लिया उसका पैसा नहीं कटेगा, चाहे वो तीस परसेंट तक क्यों नहीं यूज कर लिया हो आपने।
और अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो पैसा कमाने का भी मौका होगा। इतनी सी बात बोल सकते हैं ना, इसे कोई भी बोल सकता है। ठीक? मान लेते ये बात आपने बोली और आपके साथ कुछ लोग शामिल हुए जिनकी संख्या कुछ ही मान लीजिए, मैं मान लेता हूँ दस लोग शामिल हुए तो एक लाख का टर्नओवर हो गया। बीस लोग शामिल हुए, दो लाख का टर्नओवर हो गया। पचास लोग शामिल हो गए, पाँच लाख का टर्नओवर हो गया। सौ परिवारों तक अपनी बात पहुँचा पाए, दस लाख का टर्नओवर हो गया। यानी कि हमारे इस सिस्टम के अंदर, इस कॉन्सेप्ट के अंदर टर्नओवर करना बेहद आसान है। क्यों आसान है जी? दस का मैंने किया, जो हो ही जाना, हो ही जाता है। कम ज़्यादा होगा, फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे जैसा एक व्यक्ति मेरी टीम में आया, मैंने उसको ये बात सिखा दी, समझा दी तो अब वो हो गया, अब मैं और वो मिलकर दो हो गए। तो दो हो गए तो काम जो पहले मैं अकेला कर रहा था, अब दो कर रहे तो दो के चार होने में देर नहीं लगेगी। जबकि कर हर आदमी एक ही आदमी तक अपनी बात पहुँचा पा रहा है। जब चार होंगे तो वो चार पहुँचा रहे तो आठ होने में देर नहीं लगेगी, आठ का सोलह होने में देर नहीं लगेगी। इसलिए हमने देखा है, जैसे ही आपकी टीम के अंदर लगभग मोटा मोटा देखा जाए दस पंद्रह लोग हो गए तो आठ दस हज़ार की इनकम होना स्वाभाविक सी बात है। जब आपकी टीम में चालीस पचास लोग हो जाते हैं तो यहाँ पर आपकी इनकम चालीस पचास हज़ार तक टच कर जाती है। अक्सर ये देखा गया तीस से चालीस हज़ार होती है, लेकिन मैं कहता हूँ पचास हज़ार तक इनकम टच हो सकती है। और जब यही परिवारों की संख्या सौ हो जाती है तो आपकी इनकम लगभग एक लाख रुपए महीने हो जाती है। सोलह साल पढ़ाई करना, सोलह घंटे किसी के नीचे काम करना, प्रेशर में काम करना, परिवार से दूर रहना, स्ट्रेस में चले जाना, दवाइयाँ खाना, ये आसान है या सौ अच्छे लोगों की टीम बनाना आसान है, ये आपको सोचने की ज़रूरत होगी। और मैं समझता हूँ सब पढ़े लिखे समझदार, इसलिए आप सोच सकते हैं। असली गेम क्या है जिसके लिए हाईली क्वालिफाइड बिज़नेस के लिए आते हैं और एक जनून जिनके ऊपर छा जाता है, जो ये समझ जाते हैं कि एक लाख तो मैं कहीं से भी कमा सकता था, लेकिन रियल मनी जो है वो है लीडरशिप कमीशन, वो मुझे कमाना है। जब आपके द्वारा कोई एक ऐसी टीम तैयार कर दी जाती है जिसके उस टीम का टर्नओवर दस लाख रुपए होने लगता है, तो वहाँ से आपको छह परसेंट के हिसाब से लगभग साठ हज़ार रुपए हर महीने जब जब वो टर्नओवर होगा, अगर वो रेगुलर हर महीने हो रहा है तो हर महीने आएगा, कभी कभी हो रहा है तो कभी कभी आएगा, लेकिन ये देखा गया कि रेगुलर होने लगता है तो आपको साठ हज़ार रुपए महीने उससे आने लगता है। ऐसा जब तीन टीम के साथ करते हैं तो आप यहाँ एक टाइटल मिलता है आपको, that is emerald. यहाँ आपकी इनकम होती है पच्चीस से तीस लाख रुपए सालाना। और जब ये छह टीम के साथ आप करते हैं तो आप कहलाते हैं डायमंड। यहाँ आपकी इनकम होती है मिनिमम साठ सत्तर लाख से लेकर वन करोड़ रुपए पर एनम तक। अब आपके सामने सिंपल ऑप्शन है, आप साठ हज़ार रुपए महीने बैंक से एफडी के रूप में लेने के लिए किसी बैंक मैनेजर से, अकाउंटेंट से, सीए से बात कीजिए, कितना डिपॉजिट करूँ कि बैंक मुझे साठ हज़ार देने लगे।
I hope वो करोड़ में चला जाएगा, ठीक? या फिर एक अच्छे इंसान को पकड़िए या एक इंसान की पकड़ के उसको अच्छा बनने में मदद कीजिए और आप साठ हज़ार रुपए लेते रहिए। चूज़ ये करना है कि आपके लिए करोड़ रुपए कमा पाना आसान है, जो समय की वैल्यू के हिसाब से मिलने वाला साठ हज़ार का वैल्यू गिरता चला जाएगा और एक दिन वो साठ हज़ार रुपए इस जो ज़ीरो मैंने फिगर बताया था, इसके हिसाब से अपनी वैल्यू खो देगा। या एक ऐसे इंसान को आप स्पॉन्सर कर दीजिए, इसकी मदद कर दीजिए, जहाँ से साठ हज़ार रुपए समय के हिसाब से बढ़ता चला जाएगा। जब मैं बिज़नेस में आया था तो ये छह परसेंट जो हम लीडरशिप कमीशन कहते हैं, ये पच्चीस हज़ार रुपए हुआ करता था, जो आज ये साठ हज़ार हो गया। जब आप वक्त के हिसाब से महँगाई बढ़ेगी तो यही फिगर आपका बढ़कर आगे चलता चला जाएगा। दिमाग में आता है शुरू कैसे करें, बहुत सिंपल है शुरू करने के लिए, कोई बिल्कुल दिमाग, देखिए ये एक प्रेशर विहीन बिज़नेस है, किसी तरह का दिमाग के ऊपर दबाव डालने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। सिंपल जैसे आप एक सिम कार्ड खरीदने जाते हैं, अपना केवाईसी देते हैं, बैंक डिटेल देते हैं, आप कहीं और कहीं जाते हैं, जब बैंक डिटेल देते हैं वहां बैंक डिटेल देते हैं, पैन कार्ड देते हैं, वैसे ही आपको सिंपली डॉक्यूमेंट देने हैं। जिसने आपको आज लिंक भेजा है उसके साथ बैठकर ऑनलाइन डिजिटली किसी ऑफ़िस में नहीं जाना है, आप बिज़नेस का पार्ट बन सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कॉस्ट आपका बिल्कुल ज़ीरो है, एक रुपया भी आपसे चार्ज नहीं किया जाता है। अब आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, अब आप क्या करेंगे? जैसे रजिस्ट्रेशन मिला तो रजिस्ट्रेशन मतलब एक राइट मिल गया आपको, लाइसेंस मिल गया इस बात का कि आप 160 प्रोडक्ट को एंजॉय कर सकते हैं, सेलिब्रेट कर सकते हैं। सुविधा के अनुसार चूज़ करें, पर मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा एटलीस्ट मिनिमम टेन थाउज़ेंड रुपए के प्रोडक्ट चूज़ करें, ताकि आप अपना बिज़नेस करने के लिए निकले हैं तो अपने बिज़नेस के प्रोडक्ट को अच्छे से समझ सकें। वो कोई भी हो प्रोडक्ट, वो आप चूज़ करेंगे। ये दस हज़ार रुपए ना गारंटी नहीं है, शर्त नहीं है कि ये दस हज़ार ही होना चाहिए, कम रख सकते हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं। हमने देखा है कि जितने भी लोग बिज़नेस को सीरियसली करने आते हैं वो दस से बीस हज़ार के बीच में प्रोडक्ट चूज़ करते हैं। ये एक हमने देखा है, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। आप क्या दिखाना चाहते हैं वो आपका अपना डिसीजन होगा। इन प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लीजिए, नॉलेज लीजिए। हमारे प्रोडक्ट मार्केट की तरह नहीं है, खास प्रोडक्ट है। यही कारण है कि हम आपको तीस दिन का ट्रायल पीरियड देते हैं। इनकी नॉलेज लीजिए, डिजिटल नॉलेज मिलती है, जिसने लिंक भेजा है वो आपको फ़िज़िकल नॉलेज दे सकते हैं, आपको एमवे कॉर्पोरेशन खुद नॉलेज देता है, नॉलेज लीजिए और इस अपॉर्चुनिटी के बारे में लोगों से बात कीजिए। अपॉर्चुनिटी कैसे शेयर की जाती है, बहुत सिंपल सा है। सिंपल जो आपने सुना है उसका जो याद रख, जो अनुभव लेते हैं, जो फील करते हैं, अपना वो फीलिंग लोगों के साथ शेयर करना होता है, उसी को अपॉर्चुनिटी कहते हैं। चूँकि हम ट्रेडिशनल मार्केट में या ट्रेडिशनल समाज में जो रहते हैं, वहाँ पर हमें एक business mindset that is very different mindset, वो माइंडसेट हमारे पास नहीं होता है। तो हम आपको रिकमेंड करते हैं कुछ बुक्स जो आपको एक बिजनेसमैन की तरह, कहते हैं थिंक लाइक ए मिलीनियर, एक करोड़पति की तरह, थिंक लाइक ए बिजनेसमैन, एक बिजनेसमैन की तरह।
Think like a successful person, एक सफल इंसान की तरह सोचने में मदद करती है। इस तरह की कुछ बुक्स आपको मिलेंगी, वो आपको जिन्होंने लिंक भेजा वो आपको सजेस्ट करेंगे। उनमें से कुछ बुक्स को आप चूज कीजिए, अपनी सुविधा अनुसार उनको स्टडी कीजिए, पढ़िए और देखेंगे धीरे धीरे आप ट्रांसफॉर्म होते चले जाएँगे। एक आम इंसान से खास इंसान में तब्दील होने में वक्त नहीं लगेगा। ये किताब आपकी मदद करेंगी। कुछ हमारी आपको लिंक आती है, है ना, यूट्यूब लिंक आपको मिल सकती है। आपको कोई इस तरह की कोई लिंक जो आप घर बैठे उसको समझ सकते हैं, वो लिंक आपको अवेलेबल करा दी जाएँगी। और इस तरह की जो हमारी डिजिटल मीटिंग है, ये मीटिंग होती है, इनके लिंक आपको टाइम टू टाइम मिलते जाएँगे, all are free of cost. जहाँ से आप देखेंगे जो काम आपको लगता है पहले दिन डर लगता है मैं शायद नहीं कर पाऊँगा, वही एक महीने के अंदर आपको लगने लगेगा मैं तो इसे बहुत पहले ही कर सकता था। आपको लगता था आज तक शायद मैं कैसे कामयाब हो पाऊँगा, मैंने अलग-अलग तरह की कहानी सुनी है, शायद मेरे लिए एमबीए नहीं बना है। थोड़ा सा जब नॉलेज लेंगे तो आपको लगने लगेगा ये बना ही मेरे लिए है। तो ये सब चीजें आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाती हैं। क्या मिलेगा आपको अगर आपने इस बिजनेस को ठीक से समझा और इसमें पार्टिसिपेट किया तो आपको मिलेगा क्या? आपको मिलेगा मन मर्जी का पैसा ईमानदारी के साथ, आपको मिलेगा टाइम का फ्रीडम, आपको मिलेगा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, आपको मिलेगा पूरी दुनिया का घूमने का मौका, सैर आप पूरी दुनिया का कर पाएँगे, अच्छी सेहत के साथ आप एजिंग ले पाएँगे, ओल्ड एज सिक्योरिटी आपके पास होगी, आप लोगों की मेंटल पीस होगी, लोगों की चैरिटी कर सकते हैं, लोगों आपका एक समाज में अपना एक नाम होगा, एक रिकग्निशन होगा आपके पास, और लॉट ऑफ थिंग्स, बहुत सारी चीजें, और वो सब आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल सकती है। और ये सब कुछ कैसे संभव है? जो अपॉर्चुनिटी मैंने आज आपके साथ डिस्कस की है, आपको जिसने लिंक भेजा उसके साथ अगर कहीं कोई किस तरह का क्वेरी रहती है तो एक बार बैठकर क्लियर कर लीजिए। मैं इतना ही कहूँगा, खोने को कुछ नहीं है, पाने को अपार संभावना है। जिसने भी इसमें हाथ डाला है, डरते हुए डाला है, मैं खुद एग्जाम्पल हूँ, डरते हुए आया था, शायद मुझसे नहीं होगा, एक चीज समझ में आई थी, नहीं हुआ तो हो क्या जाएगा, जैसा हूँ वैसा बना रहूँगा, और अगर मैं कर गया तो शायद कुछ बदल पाए। और सच मानिए, 20 साल की मेरी जर्नी में इस बिजनेस ने सब कुछ बदल के रख दिया। अगर ये बिजनेस मेरे पास नहीं होता तो जिस तरह की जिंदगी मैं जी पा रहा हूँ, जिस तरह का परिवार के अंदर संस्कार मैं दे पा रहा हूँ, उसका शायद 10% भी ट्रांसफरेबल नहीं होता। तो ये मौका आपके हाथ में, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, सेलिब्रेट कर सकते हैं। Thank you very much.
बचा हुआ है। तो आज की इस मीटिंग को, शानदार मीटिंग को जो बताया गया उसको अमल करें और यहीं पे समापन करते हैं।